नमस्कार फ्रेंड, ITI INFO आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड, जैसा कि आप जानते हैं कि यूपीपीसीएल और UPRVUNL ये दोनों जो है TG2 के लिए मैं बात करूंगा फ्रेंड, और ख़ास तौर पे जो है अदर एग्जाम जो हुए हैं यूपीपीसीएल या UPRVUNL में, उनके लिए भी मैं बात करूंगा। तो फ्रेंड, अगर आप लोग इसमें एग्जाम दिए हैं और रिजल्ट का वेट कर रहे हैं तो आप लोग वीडियो को अंत तक बने रहिएगा। इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी आपको इस वीडियो के जरिए मिलने वाली है। और फ्रेंड, आप सभी से मैं कहना चाहूँगा कि आप लोग जो है अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ताकि आने वाले समय में आपको ऐसी ही जानकारियाँ या लाइव क्लासेस बिल्कुल फ्री में मिल सके। और फ्रेंड, आप लोग टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाइएगा ताकि वहाँ पर भी आपको ऐसी ही जानकारियाँ मिल सके। तो फ्रेंड, हम लोग ज़्यादा समय न लेते हुए यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात के बारे में बात करेंगे कि ये क्या है। तो फ्रेंड, अगर बात की जाए यूपीपीसीएल, तो यूपीपीसीएल का जो एग्जाम हुआ था वो आप लोग जानते हैं कि इसका जो है मार्च में एग्जाम हो गया था, जो 27 और 28 तारीख का जो है इसका एग्जाम हुआ था। ठीक है, यूपीपीसीएल की बात की जाए और बात की जाए UPRVUNL का, जो हमारा UPRVUNL है जो है फ्रेंड, इसमें बात की जाए फ्रेंड तो हमारा जो एग्जाम हुआ था वो हमारा जो है अप्रैल में हुआ था। ठीक है, तो इसका एग्जाम भी अप्रैल में हुआ था और अप्रैल भी अभी इसमें क्रॉस हो चुका है, अब चल रहा है मई, आज है फर्स्ट मई। ठीक है, तो अब हम लोग बात करेंगे कि सबसे पहले कितना ये, मतलब कितने बच्चों ने इसमें फॉर्म को फिलअप किया था जो यूपीपीसीएल है। तो यूपीपीसीएल की बात की जाए फ्रेंड, तो इसमें जो बच्चों ने फॉर्म को फिलअप किया था, अगर बात की जाए जो हमारे टेक्नीशियन ग्रेड के बच्चे हैं, जो लाइनमैन के बच्चे हैं, उसमें पंचानवे हज़ार कुछ बच्चों ने फॉर्म को फिलअप किया था। ठीक है, तो फ्रेंड बात की जाए तो, तो इसमें पंचानवे हज़ार बच्चों ने फॉर्म को फिलअप किया था, मतलब एक लाख बच्चे आप कह सकते हैं कि वन लाख बच्चे मतलब इसमें जो है एक, ए, मतलब फॉर्म को फिलअप किया था। तो ये हो गया फ्रेंड इसका। अब बात की जाए हमारा UPRVUNL का, जो UPRVUNL का जो है फ्रेंड, इसमें अगर बात की जाए तो इसमें हमारे जो फीटर के बच्चे हैं, टेक्नीशियन ग्रेड टू के बच्चे हैं, ये कम से कम जो है बीस से पच्चीस हज़ार बच्चों ने इसमें फॉर्म को फिलअप किया है। ठीक है, बीस से पच्चीस हज़ार बच्चों ने फॉर्म को इसमें फिलअप किया है, फीटर के जो बच्चे हैं। और बात की जाए इंस्ट्रूमेंट के, तो वो भी जो है दस से पंद्रह हज़ार बच्चों ने, दस या बात की जाए तो इससे कम ही होंगे, तो बात की जाए तो इतने बच्चे इसमें फॉर्म को फिलअप किए थे, और जो अदर हैं तो वो भी समथिंग। तो बात की जाए करीब ये मान के चलिए फ्रेंड आप लोग जो है करीब पचास हज़ार बच्चों ने फॉर्म को फिलअप किया था। मतलब ये बात की जाए जो अभी पेपर हुआ है इलेक्ट्रीशियन के बच्चों को छोड़कर, ठीक है, जो अभी पेपर हुआ था, जो हमारा अप्रैल में पेपर हुआ था। तो फ्रेंड बात की जाए हमारा जो पेपर ये मतलब अगर यूपीपीसीएल के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो जो पेपर अभी हुआ है UPRVUNL का, इसमें यूपीपीसीएल के अकॉर्डिंग कम बच्चे हैं। तो ऐसे में अगर बात की जाए फ्रेंड, तो सबसे पहले आप भी जानते हैं कि इलेक्ट्रीशियन में मतलब फिट क्या कहते हैं UPRVUNL में जो बच्चे थे, UPRVUNL जो हमारे इलेक्ट्रीशियन के बच्चे थे उसमें अगर बात की जाए तो ज़्यादा बच्चे थे, इस वजह से इनका एग्जाम नहीं हो पाया और कुछ और भी मतलब अदर पोस्ट के लिए बच्चे थे उनका भी एग्जाम नहीं हो पाया। तो अगर बात की जाए हमारा फ्रेंड तो जिसका एग्जाम रिजल्ट जो आने की चांसेस हैं वो हमारा जो है मई में आने के चांसेस किसका बन रहा है फ्रेंड, मई के बात की जाए या लास्ट वीक या फिर जून में आने के जो चांसेस बन रहे हैं वो हमारा UPRVUNL का बन रहा है, ठीक है। UPRVUNL NL का जो है मतलब बन रहा है इसका मतलब आने के चांसेस, मतलब पूरी तरह से आप कह सकते हैं कि UPRVUNL का एग्जाम रिजल्ट जो है सबसे पहले आएगा, उसके बाद हमारा UPPCL का होगा। जैसा कि आप लोग जानते हैं, मैंने आपसे पहले भी बोला था कि फ्रेंड आप लोग जानते हैं जो स्टूडेंट हमारे चैनल से जुड़े हैं शुरू से, मतलब जो है जैसे मैंने पाँच से छः महीने से मैं पहले से ही आप लोग को बता रहा था कि UPPCL का पहले एग्जाम होगा, आप लोग से मैंने पहले ही बोला था, वो वही हुआ फ्रेंड। जितना भी मैं जानकारी अब तक दिया हूँ, जो हमारे अच्छे बच्चे या बात की जाए जो हमारे शुरू से जुड़े हुए हैं, वो सभी बच्चे जानते हैं कि मैं जो भी जानकारी देता हूँ वो सही जानकारी और ऑथेंटिक जानकारी देता हूँ। और इस पर आप लोग बैट भी लगा सकते हैं कि मतलब जो मैं जानकारी दे रहा हूँ वो मतलब आप लोग इस पर शर्त भी लगा सकते हैं कि UPRVUNL का जो रिजल्ट आने वाला है वो हमारा पहले आएगा। आप लोग ध्यान दीजिएगा, ये सबसे पहले आएगा, उसके बाद हमारा UPPCL का आएगा, ये आप लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो जो बच्चे हमारे UPRVUNL के हैं वो ट्रिपल सी का जो भी जो प्रॉब्लम है वो सभी कंप्लीट करें ताकि जो है उनको कोई प्रॉब्लम ना हो। और रही बात जो है फ्रेंड, आप लोग का रिजल्ट तो आ जाएगा, लेकिन जो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो कुछ समय के बाद होगा। आप लोग भी जानते हैं कि जो कोरोना का जो प्रकोप चल रहा है वो दिन पे दिन बढ़ता जा रहा है, हालात बहुत बदतर हो जा रहे हैं। तो इससे जो है बात की जाए तो कुछ आपका समय मिल जाएगा। तो जो भी डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं रहेंगे वो आप लोग जो है तैयार जरूर करवा लीजिएगा अगर आपके अच्छे मार्क्स हैं तो, ठीक है। और UPPCL के जो बच्चे हैं उनका भी जो है इसके बाद रिजल्ट आने वाला है। आप लोग भी अपना जो भी डॉक्यूमेंट है उसको भी आप लोग कंप्लीट रखिए ताकि बाद में आपको प्रॉब्लम ना हो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराते समय। तो इस वीडियो से आपको क्या जानकारी मिली जरूर आप लोग कमेंट करके बताइएगा। और फ्रेंड आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा ताकि आने वाले समय में आपको ऐसी ही जानकारियाँ या लाइव क्लासेस बिल्कुल फ्री में मिल सके। आप लोग टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े तो उससे भी जुड़ जाइएगा। आप लोग अगर हमारे सेकंड चैनल से नहीं जुड़े हैं तो सेकंड चैनल का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको भी आप लोग सब्सक्राइब करके रखिएगा। वहाँ पे भी आपको मोटिवेशनल वीडियो मिलती रहती है, तो ज़रूर आप लोग उसको सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि आने वाले समय में आपको वहाँ से भी काफ़ी मोटिवेशनल वीडियो मिल सके। So thanks for watching and bye bye.